दोस्तों, देखा जाए तो साल 2020 में कोरोना महामारी का घटना होने के बाद एक तरीके से चाइना के ऊपर ग्रहण लग गया। पहले तो कोरोना महामारी के कारण पूरा दुनिया को चाइना के ऊपर एक तरीके से ट्रस्ट डेफिसिट हुआ और उसके बाद चाइना से इन्वेस्टमेंट एक एक करके एशिया के अन्य देश स्थानांतरित हो गया। हाल ही के रिपोर्ट में यह भी खुलासा हुआ कि पिछले साल के मुकाबले में इस साल चाइना के अंदर स्टार्टअप को लेकर करीब करीब वन फिफ्थ ही इन्वेस्टमेंट हुआ है। ऊपर से दोस्तों, बीते कुछ सालों में चाइना के द्वारा एक्सपोर्ट किया हुआ हथियारों का भी पोल एक एक करके खुलता रह रहा है। और दोस्तों, अब चाइना को हथियारों के एक्सपोर्ट के मार्केट में और एक बड़ा झटका मिला। झटका है चाइना के युआन क्लास सबमरीनों के डील को लेके। बताया जा रहा है कि थाईलैंड के द्वारा चाइना से सबमरीन खरीदने को लेकर जो डील किया गया था, अब थाईलैंड उसे रद्द कर दिया है। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि थाईलैंड के द्वारा चाइना से युआन क्लास सबमरीनों के डील को क्यों रद्द किया गया और इससे चाइना के ऊपर कितना बड़ा असर पड़ने जा रहा है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, थाईलैंड के तरफ से तो April महीने में ही इशारा दे दिया गया था कि अगर ओरिजिनल डील के मुताबिक थाईलैंड के द्वारा चाइना से खरीदा हुआ सबमरीन में वही इंजन का इस्तेमाल नहीं किया जाता है जो डील में बताया गया था, तो थाईलैंड चाइना से सबमरीन खरीदने के टेंडर को संपूर्ण रूप से रद्द कर सकता है। बेसिकली दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि थाईलैंड के द्वारा चाइना से एक type 039A Yuan class submarine खरीदने को लेके समझौता हुआ था। समझौते में जहां पे एक सबमरीन थाईलैंड अभी खरीद रहा था तो वहीं पे इसके साथ साथ दो और सबमरीनों को भी खरीदने का ऑप्शन रखा था। और चाइना के द्वारा थाईलैंड को जो सबमरीन बेचा जा रहा था उसमें ओरिजिनली जर्मनी के कंपनी MTU के तरफ से निर्माण किया हुआ इंजनों का इस्तेमाल किया जाना था। पर हाल फिलहाल में जर्मनी के तरफ से चाइना को इंजन देने से मना कर दिया गया, क्योंकि जर्मनी को यह महसूस होने लगा कि सिविलियन पर्पोज में चाइना के द्वारा जिन चीजों को खरीदा जा रहा है उसे चाइना मिलिट्री पर्पोज में इस्तेमाल कर रहा है और साथ ही साथ रिवर्स इंजीनियरिंग करके अपने प्रोडक्टों का निर्माण कर रहा है। ऐसे में दोस्तों, जब जर्मन के तरफ से सबमरीनों के इंजन देने से मना कर दिया गया, तभी थाईलैंड के तरफ से भी ये घोषणा किया गया कि अगर पर्याप्त इंजन इसमें नहीं होता है तो थाईलैंड सबमरीनों को नहीं खरीदेगा। दोस्तों, बेसिकली इसमें MTU के तरफ से निर्माण किया हुआ MTU396 diesel engine का इस्तेमाल होना था, पर जर्मनी के तरफ से मना करने के बाद एक तरीके से चाइना के तरफ से इशू को सॉल्व करने को लेकर भी प्रयास चलाया गया और रिपोर्ट के मुताबिक 9 जून के दिन Royal Thai Navy और चाइना के China Shipbuilding and Offshore International Co के अधिकारियों के बीच में एक मीटिंग भी हुआ। हालांकि इस बात को लेकर चाइना के अधिकारियों के तरफ से भी जानकारी दिया गया था कि मुद्दे को सुलझाने को लेकर एक चर्चा हुआ है और उनके तरफ से ऑल्टरनेटिव रास्ता ढूंढा जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक चाइनीज अधिकारियों के द्वारा थाई Navy के अधिकारियों के सामने डील के एग्रीमेंटों को बदलने का एक ऑफर रखा गया था और ये भी कहा गया था कि ऑल्टरनेटिव इंजन के रूप में स्वदेशी इंजन मतलब MWM 620 के इस्तेमाल का अनुमति दिया जाए। चाइनीज अधिकारियों का कहना था कि ये इंजन सबमरीन में कंफर्टेबल है और MTU के इंजन को रिप्लेस कर सकता है। हालाँकि दूसरी तरफ़ ये भी बताया जा रहा है कि थाईलैंड के जो Navy है, उसके अधिकारी ओरिजिनल एग्रीमेंट को लेकर ही अड़े हुए थे और उनका मानना है कि ओरिजिनल एग्रीमेंट में किसी तरीके का कोई भी बदलाव उन्हें स्वीकार नहीं है। और इससे एक तरीके से ये जो नेगोशिएशन है, ये डेडलॉक सिचुएशन में फंस गया। दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक इन सबमरीनों में इस्तेमाल होने वाले इंजनों का सप्लाई जर्मन कंपनी के द्वारा साल 2024 से किया जाना था। और दोस्तों, ये भी बताया जा रहा है कि जो दो अन्य सबमरीनों को खरीदने का इरादा थाईलैंड के Navy के तरफ़ से रखा गया था, वो भी एक तरीके से पक्का था और टोटल थाईलैंड के Navy के द्वारा तीन सबमरीनों को खरीदा जाना था, जिसका लागत 36 बिलियन वाट या फिर कहे तो 1.16 बिलियन डॉलर था। इन सबमरीनों को कुछ थाईलैंड स्पेसिफिक मॉडर्नाइजेशन करके भी चाइना के द्वारा देना था और सबमरीनों के बदले जो पैसा था वो चाइना को 11 एनुअल इंस्टॉलमेंट में भी मिलना था। पर दोस्तों, बड़ा सवाल ये है कि जर्मनी के तरफ़ से चाइना को इतना बड़ा झटका क्यों दिया गया? दोस्तों, एक तरीके से अगर देखा जाए तो साल दर साल जर्मनी के तरफ़ से चाइना को यूरोपियन यूनियन के आर्म एम्बार्गो के रूल को वायलेट करते हुए कई तरीके के फ़ायदे पहुँचाया गया। इवन जर्मनी कई तरीके के ऐसे सप्लाईज भी बरकरार रखा जो एक तरीके से डुअल पर्पोज है और चाइना उसका इस्तेमाल मिलिट्री हथियारों में भी कर सकता था। जर्मनी को साल दर साल ये रियलाइज़ होने लगा कि चाइना उसके डुअल यूज़ इक्विपमेंटों को खाली मिलिट्री पर्पोज में इस्तेमाल ही नहीं कर रहा है, बल्कि इसे एक तरीके से कॉपी करके जर्मनी के टेक्नोलॉजी को सेंध लगा रहा है। हालाँकि दोस्तों, हाल फ़िलहाल के जो सिचुएशन है, वो काफ़ी हद तक जर्मनी के सोच को बदलने में समर्थ रहा और जर्मनी को ये महसूस हुआ कि यूरोपियन यूनियन के जो रूल को वायलेट करके जर्मनी सप्लाईज बरकरार रखा था, वो खाली यूरोपियन यूनियन को ही खोखला नहीं कर रहा है, बल्कि एक तरीके से जर्मनी को भी खोखला कर रहा है। और कोरोना महामारी के बाद पूरा दुनिया को समझ में आ चुका है कि किस तरीके से अगर चाइना मज़बूत होता है तो पूरा दुनिया के ऊपर ये खतरा बन सकता है। हालाँकि दोस्तों, आपको जान के हैरानी होगा कि जर्मनी के कंपनी MTU के तरफ़ से जिन सबमरीनों के इंजनों को चाइना को सप्लाई किया जा रहा था, उन्हीं इंजनों के रिवर्स इंजीनियरिंग करके चाइना के द्वारा एक इंजन का निर्माण किया गया है और उस इंजन का सर्टिफिकेशन चाइना जर्मनी के MTU कंपनी से ही किया है। सर्टिफिकेशन को बेस बना के चाइना अब इन्हीं इंजनों को थाईलैंड को ऑफ़र कर रहा है। हालाँकि थाईलैंड अभी तक चाइना के इस ऑफ़र को ना एक्सेप्ट किया है और ना ही अपने इरादे को बदलने का कोई इशारा दिया है। मतलब थाईलैंड फ़िलहाल अड़ा हुआ है कि चाइना के द्वारा अगर डील को आगे बढ़ाना है तो डील के शर्तों के मुताबिक उसे ओरिजिनल इंजन सप्लाई करना पड़ेगा। पर दोस्तों, आप सब लोगों को ये भी पता होगा कि चाइना चालबाजी में कितना माहिर है और चाइना कई तरीके के लुभानियों ऑफ़र दे के थाईलैंड को इस चीज़ को स्वीकार करने पे मनवा भी सकता है। पर बड़ा सवाल यह है कि चाइना के ऐसे लुभानियों ऑफ़र पे क्या थाईलैंड राज़ी होगा? बेसिकली अगर देखा जाए तो थाईलैंड चाइना के टेक्नोलॉजी को लेके काफ़ी अधिक चिंतित है और चाइना के ये इंजन को लेके थाईलैंड फ़िलहाल भरोसा नहीं कर पा रहा है। थाईलैंड चाइना के इंजनों को लेके भरोसा इसीलिए भी नहीं कर पा रहा है क्योंकि थाईलैंड के अधिकारियों का मानना है कि ये रिलायबल नहीं है और अगर सबमरीनों में इस्तेमाल होता है तो ये सबमरीनों के परफॉर्मेंस को तो घटाएगा ही, साथ में ये भी गारंटी नहीं है कि इंजनों के कारण कोई दुर्घटना ना हो। दोस्तों, चाइना कई तरीके के इंजनों के डेवलपमेंट का दावा करता है, जिनमें जे ट्वेंटी के डब्ल्यू एस फिफ्टीन जैसे इंजनों से शुरू करके जे टेन एयरक्राफ्टों के डब्ल्यू एस टेन इंजन तक शामिल है। चाइना का ये भी दावा है कि चाइना के जो बड़े बड़े जहाज़ है, उसमें असल में चाइनीज़ ओरिजिन के इंजनों का इस्तेमाल हो रहा है। पर दोस्तों, अगर इससे इतर हकीकत को देखा जाए तो इंजनों के मामले में फ़िलहाल चाइना ना ही वेस्टर्न देशों के बराबर का है और ना ही रशिया जैसे देश के बराबरी कर पा रहा है। चाइना के तरफ़ से जेट इंजनों का जो डेवलपमेंट किया गया है वो बेसिकली और कुछ नहीं, केवल मात्र रशियन इंजन की एक रिवर्स इंजीनियरिंग वर्जन है। पर इसमें भी चाइना को मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है, खास करके इंजन के रिलायबिलिटी और इंजन के कोर को लेके। कुछ साल पहले रिपोर्ट आया था कि चाइना के तरफ़ से जो इंजनों का डेवलपमेंट किया गया है, उसका कोर इतना रिलायबल नहीं है कि ये लंबे समय तक इस्तेमाल हो सके। इवन ये कोर ओवर हीटिंग के कारण कई बार मेल्ट भी हो गया था। रिपोर्ट के मुताबिक चाइना के द्वारा डेवलप किया हुआ इंजन किसी भी वेस्टर्न देश के इंजन के मुकाबले में चार गुना कम चलता है, जबकि रशियन इंजनों के मुकाबले में दो से तीन गुना कम समय तक ही ऑपरेट हो सकता है। मतलब कोई भी देश अगर चाइना से एयरक्राफ्टों के साथ उसके इंजनों को भी खरीदता है तो उसे किसी अन्य एयरक्राफ्टों के मुकाबले में अधिक मेंटेनेंस करना पड़ेगा। दूसरी तरफ़ अगर दोस्तों देखा जाए तो चाइना के जहाजों में भी इस्तेमाल होने वाले इंजन कुछ और नहीं, बल्कि अन्य देशों के इंजनों को ही रिवर्स इंजीनियरिंग है। दोस्तों चाइना बीते कुछ दशकों में जो भी हथियारों को खरीदा है, उसके हर एक पार्ट को खोल के रिवर्स इंजीनियरिंग किया है। और इसके ही फलस्वरूप अब चाइना के जहाजों में कुछ चाइनीज़ इक्विपमेंटों का तो इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन ये रिलायबिलिटी के मामले में चाइनीज़ अधिकारियों को भी खुश नहीं कर पा रहा है। ऐसे में थाईलैंड के मन में तो शंका रहेगा ही कि कैसे ये इंजन थाईलैंड के आवश्यकताओं को पूरा कर सकेगा और दूसरी तरफ़ ये भी शंका रहेगा कि क्या इन इंजनों के कारण संपूर्ण सबमरीन ही बर्बाद ना हो जाए। दूसरी तरफ़ अगर दोस्तों देखा जाए तो ये इंजनों के इशू थाईलैंड के लिए इतना बड़ा इशू नहीं है क्योंकि थाईलैंड के सामने अन्य ऑप्शन भी है और थाईलैंड अन्य देशों से भी सबमरीन खरीद सकता है। पर चाइना के लिए ये बड़ा इशू होने के साथ साथ अब पाकिस्तान के लिए भी एक बड़ा इशू बन सकता है। हालाँकि दोस्तों पाकिस्तान चाइना के ऑफ़र और आर्मी के करप्शन के कारण शायद ये चाइना के इंजनों को एक्सेप्ट कर ले, लेकिन इससे कुछ और नहीं बल्कि पाकिस्तान को आने वाले भविष्य में पछताना ही पड़ेगा। दोस्तों मैं ये इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये वही सबमरीन है जो पाकिस्तान के द्वारा भी चाइना से खरीदा गया है और इसमें भी MTU के इंजनों का ही इस्तेमाल होना था। फ़िलहाल बताया जा रहा है कि चाइना के द्वारा पाकिस्तान के सामने भी अपने स्वदेशी इंजनों का ऑफ़र रखा गया है और आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि पाकिस्तान के मिलिट्री के अंदर इतना करप्शन है कि कुछ पैसों के एवज इसे भी अप्रूवल दे दिया जाएगा। हालाँकि दोस्तों, ऐसे पहले भी पाकिस्तान के मिलिट्री में घटनाएँ घट चुका है जिनमें पाकिस्तान के द्वारा चाइना के जे एफ़ सेवेंटीन जंग फाइटरों को खरीद के पछताया जा रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक 40 प्रतिशत ऐसे एयरक्राफ्ट फ़िलहाल ग्राउंडेड है और एयरक्राफ्टों में बड़े बड़े दरार से शुरू करके कई तरीके के डिज़ाइन वाइज खामियाँ भी है। दूसरी तरफ़ चाइना के जो विंग लॉन्ग ड्रोनों को पाकिस्तान के द्वारा खरीदा गया था, वो खरीदने के बाद पाकिस्तान में ऐसे ही पड़ा हुआ है क्योंकि ये उड़ने लायक है नहीं। और रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के द्वारा चाइना के सामने कई बार गुहार लगाया गया है कि इसके सर्विसेबिलिटी को देखा जाए, लेकिन चाइना हथियारों को बेचने के बाद और किसी तरीके का कोई भी ध्यान नहीं दे रहा है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।